तारीख हो गई 22 फरवरी 2022 और समय हो गया है zero four double pin four one A M. मैंने आपको समझाया यक्षिणी कवच के बारे में और यक्षिणी पूजन के बारे में। देखिए, साधारण जीवन में मनुष्य के लिए या मनुष्य जीवन में साधारणतः देवी देवताओं की भक्ति पूजन पाठ से ही आपको दिव्य लोकों की प्राप्ति होती है। यदि आपने ग्रंथों का अध्ययन किया है तो उसमें पृथ्वी को मृत्यु लोक माना गया है। मृत्यु लोक का अर्थ यह है कि यहाँ पे मृत्यु है। मृत्यु के उपरांत जिस जीवन की इच्छा आप रखते हैं वह जीवन आपको तभी प्राप्त होता है जब आप वहाँ तक जाने वाले रास्ते के नियमों का पालन करते हैं, वरना आपको नहीं चलने दिया जाएगा। जिस प्रकार रोड पे चलने, चलना है तो ट्रैफिक के नियमों का पालन करना है। अब बात यह आती है कि इसमें आपको ब्राह्मण ही कोई कुछ सिखाए या पंडित। देखिए ऐसा है, ये बात आती है वर्चस्व की। ब्राह्मण और पंडित महापापी कहलाए गए हैं। कारण है इसके पीछे। देखिए, जब आप किसी को भी स्वार्थ स्वरूप में देवी देवताओं की भक्ति सिखाते हैं तो आप महापापी कहलाते हैं। अब उस दिव्य संसार तक कैसे पहुँचा जाए? जिस प्रकार से किसी देश के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री तक पहुँचने के लिए आपको कितने सिक्योरिटी ऑफिसर्स से गुजरना पड़ता है, ठीक उसी प्रकार है। यक्षिणी साधना आप अपने जीवन में एक मार्गदर्शिका, मार्ग आपको बताने वाली एक टीचर। अब यहाँ गुरु बोल दूँगा तो गुरु आश्रम वाले उछलने लग जाएँगे, ये सब के सब जो है क्या कहते हैं ढोंगी पाखंडी हैं। बिल्कुल बोलूँगा मैं। भारत में एक ऐसा व्यक्ति आया, प्रधानमंत्री के पद पर बैठा, जो कि ज्यूइश है, जिसका हमारे देश से कोई लेना देना है नहीं। वो आकर के यहाँ पे विद्याएँ सीखने के बाद जो है क्या कहते हैं अपने आप को इस देश का सर्वे सर्वा समझने लगा। नोटबंदी में उसकी ऐसी बुद्धि भ्रष्ट हुई करने में कि वो अपना वो सब कुछ गंवा बैठा और भारत सरकार में मौजूद लोग भी। पर यहाँ भारतीय सेना का क्या दोष, इंडियन आर्मी ने तो कुछ किया नहीं, बेचारे ये लोग भी अपना सब कुछ गंवा बैठे। मैंने जिस प्रकार से इस पूरे पूरे के पूरे खेल को रचा, उसका जो है इनको अंदाजा नहीं था। आज भी बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि ये मेरे जो है क्या कहते हैं दिव्यास्त्रों से बच जाएँगे, तो इनकी गलतफहमी है। मैं इनका सब कुछ छीन लूँगा।
और जिनका है उनको ज़रूर दूँगा, क्यों नहीं दूँ? यही तो मेरा कार्य है और है क्या? अब जीवन में बचा क्या है मेरे लिए? यही है बस। इसे ही न्याय व्यवस्था कहते हैं। यदि मुझे विश्व ने आईसीजे एशिया क्रिमिनल जज माना है तो मैं न्याय क्यों ना करूँ भाई? पाकिस्तान ने मुझे सात सौ छियासी कहा, मैं न्याय करूँगा, पर पाकिस्तान में मैं इमरान खान के प्रति उत्तरदायी नहीं हूँ, या वहाँ बैठे हुए किसी भी मनी लैंडर के प्रति उत्तरदायी नहीं हूँ। मेरा कर्तव्य वहाँ की जनता के प्रति है, भले ही वह किसी भी प्रकार से अपने इष्ट को मानते हो। यदि उन्होंने मुझे माना है तो देखो भैया, जो मेथड मुझे पता है मैं तो वही बताऊँगा। हाँ या ना, ये आप समझो, मानो या ना मानो, मैं तो आपको बता दूँगा भैया, इस मार्ग पे चल के मैं आज इस स्थान पे पहुँचा हूँ, तो आप लोग भी जरूर आइए। ये एक ऐसा रास्ता है, अगर आप इस पे चलना शुरू करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। यक्षिणी कवच में मैंने आपको साफ और सीधे अक्षरों में बताया, ये मैंने नहीं लिखा, इंटरनेट पर हर जगह मौजूद है, मैंने प्रैक्टिस करी है, मैं अपने अनुभवों को आपको बता रहा हूँ, आप चाहे तो करके देख लीजिए। यहाँ पे कुछ समय पहले की बात है, एक ब्राह्मण महिला ने जो है क्या कहते हैं बड़ा अजीबोगरीब बात कही। उसका कहना यह था कि भाई क्या कहते हैं मुझे जो है वो जीवित नहीं छोड़ेंगी क्योंकि मैंने जो है एक ब्राह्मण के घर में जन्म नहीं लिया। आपकी गलतफहमी है। जिस घर में भी प्रभु श्री नारायण की भक्ति होती है, जिस घर में भी सत्य सत्यनारायण भगवान का पूजन होता हो, उस उस घर में मैं जन्म ना लूँ, ये ऐसा हो नहीं सकता। उस घर में मैं ना आऊँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। वही घर सर्वे सर्वा का माना गया है। श्री नारायण की भक्ति ही सर्वप्रथम सर्वोपरि है, वही परम तत्व है। अब अगर निखिल मंत्र विज्ञान में बैठा हुआ नारायण दास श्रीमाली ये अगर वो है, चलो भाई मान ली बात आपकी, मान लेते हैं, पर आप साबित कैसे करोगे? नहीं कर पाओगे ना। प्रारंभ से ही मेरे घर में श्री नारायण की भक्ति होती आई है। मुझे बोलते थे सत्यनारायण की कथा में बैठने के लिए, मुझे पसंद ही नहीं होता था। अब मेरे को भी लगता था यार पता नहीं क्या बात है, आज मुझे समझ में आती है यार मैं अपना ही पूजन पाठ कैसे करूँ। लोग कहेंगे यार तो बहुत बड़ी बात कह रहा। हाँ बिल्कुल कहूँगा, तुम्हारे में दम है, तुम कह के दिखा दो। मैंने सबूत दिखाया तुम्हें, मेरे अंगूठे पे लिखा हुआ है रच, तुम्हारे नहीं लिखा हुआ है। रच के मैं अच्छे ही शब्द ढूंढूँगा, ठीक है, रंडी और चकला नहीं ढूंढूँगा, रामचंद्र ही कहूँगा, वो तुम समझो। सभी बुरे शब्द मैं अपने दुश्मनों के लिए रखता हूँ, वो तुम रख लो।
खुशबू, सुगंध मेरे लिए है, बदबू, दुर्गंध आपके लिए है। आप रखिए इसे। शत्रुओं का दमन करना मेरे लिए जो है, क्या कहते हैं, मेरे बाएँ हाथ का काम है। जब मैं बाएँ हाथ कहता हूँ तो मेरा बायां हाथ क्या होता है जानते हैं? श्री नारायणी होता है। और श्री नारायणी कौन है? वही तो जो है, जो पूरे संसार को चलाती आई है। मैं उनकी बराबरी कैसे करूँ? क्योंकि मैं इस समय मनुष्य स्वरूप में हूँ। क्यों? अपनों के लिए आया हूँ मैं। मैं इनको लेने आया हूँ। जिस प्रकार श्री सुरेश मंडल जी ने क्या कहते हैं, मेरा पालन पोषण किया, मैंने उनका सेवा स्वरूप जो है, उनको सब कुछ प्रदान करते हुए दिव्य लोक दिया। आज वह दिव्य लोक में है। यही यही मेरा कार्य है और कुछ नहीं है। मैं मानता हूँ कि संसार में सबसे सुंदर परिवार श्री सुरेश मंडल जी का रहा। नित्य स्वरूप जो है श्री नारायण की भक्ति करने वाले परिवार में मैं ना आऊँ, ऐसा कैसे हो सकता है यार? मैं इतना इतना मतलब ही नहीं हूँ। और ज़रूर आऊँगा, क्यों नहीं आऊँगा? तीन शब्द मैंने पंडित उमाशंकर शुक्ला के सीखे। shri Narayan shri Narayan Shri Narayan. तो मैंने जाकर पंडित को साफ़ कह दिया, देख भाई बंदर, ऐसा है, तू मेरा पंडित है, था और रहेगा, ज़रूर रहेगा, मैं सिखाऊँगा तुझे, ब्रह्मास्त्र से बच के दिखा। मैंने भी मुकेश को क्या बोला, मुकेश तू सीखना चाहता है, मैं सिखाऊँगा तुझे, बिल्कुल सीख, तेरे से मैं छोटा बनकर ही रहूँगा, कोई बात नहीं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, परंतु वह कार्य बिल्कुल ना करियो जिससे तुझे अपयश मिले, जिससे तेरे मान सम्मान की हानि हो, जिससे तेरे पुत्रों को क्षति हो। इससे बचने का एक ही एक ही रास्ता है, प्रभु श्री नारायण की भक्ति। श्री सत्यनारायण की कथा ही आपको सत्य के मार्ग पर लेके जाती है। यही तो भारत है। अगर यदि भारत में सत्यनारायण की कथा नहीं होगी तो कहाँ होगी? क्योंकि सत्यमेव जयते यहाँ कहा गया है। श्री नारायण ही सत्य है और कोई सत्य नहीं है। आप अपने सत्य को अपने साथ लेकर जी लीजिए, मैं क्यों बोलूं भाई? गुरुओं पर आश्रित रहना अच्छी बात है, गुरुओं को सर्वसर्वा मानना अच्छी बात हो सकती है, पर वह श्री नारायण का स्थान नहीं ले सकते। यदि ब्रह्मा विष्णु महेश को सर्वोपरि माना गया है तो मैंने साफ कह दिया, मैं हूँ वो, है दम तुम मुझसे भिड़ के दिखाओ। इस साधारण से जीवन में चवालीस साल की उम्र के अंदर भी आप लोग मेरे सौंदर्य की बराबरी नहीं कर सकते हो। क्यों ना मैं घमंड करूँ? बिल्कुल करूँगा। जिस परिवार में मेरा जन्म हुआ, जहाँ प्रभु श्री श्री सुरेश मंडल जी हैं, मैं आज उनको प्रभु कहूँगा, क्यों नहीं कहूँ? ये मेरा कार्य है। वही संसार का संचालन करेंगे। सुरेश का अर्थ जानते हैं क्या होता है? सूर्य को कहा गया है। यदि वह श्री नारायण की भक्ति कर रहे हैं तो उनसे बड़ा परिवार संसार में किसका हो सकता है? उनको मारने की सोच रखने वाले को मैं जीवित नहीं छोड़ूँगा।
संसार में उन्होंने जिस प्रकार से प्रभु श्री नारायण की भक्ति करी, उनसे बड़ा कौन हो सकता है भाई? कौन है नारायण नरेंद्र दामोदर दास मोदी? और है क्या वो? प्रति सप्ताह अपने परिवार के साथ प्रभु श्री नारायण की भक्ति करने वाले को कौन गाली दे सकता है? देगा तो भुगतेगा। और क्या है इस देश की सत्ता? और कौन है ये लोग? कौन है तू पंडित? और क्या है तू? संसार में महापंडित अगर मैं किसी को मानूँगा तो पंडित उमा से शंकर शुक्ला जी को ही मानूँगा। प्रभु श्री नारायण के तीन शब्दों को, को जाप करके जो अपने पूजन पाठ को समाप्त करता हो, उससे बड़ा कौन हो सकता है संसार में? संसार में मैं उसे प्रथम पंडित का दर्जा क्यों ना दूँ? बिल्कुल दूँगा। किस्मत अमज उसे रोक के दिखा दे। हाँ, मैं उसके लिए पागल ही सही, मुझे कोई चिंता नहीं है, बोलने दे। कुछ उन्होंने मुझे सिखाया, कुछ मैंने उनसे सीखा। जब मैं उनसे सीखने गया, मैं कहा अच्छा ऐसा होता है, देखते हैं। परंतु यकीन जानिए, मैंने सिर्फ़ ग्रंथों का अध्ययन करने के अलावा मैंने कुछ नहीं किया। इससे अलावा उन्होंने कुछ नहीं, उन्होंने मेरे को बस इतना कहा कि भाई आप ये सीखिए। कौन जानता है कि हो सकता है वो गुरु वशिष्ठ हो, कौन जानता है कि वो कृपाचार्य हो, कौन जानता है वो श्री गुरु द्रोणाचार्य हो, मैं तो नहीं जानता भैया। मनुष्य साधारण मनुष्य के स्वरूप में जन्म लेने के बाद त्रिकालदर्शी हो पाना बहुत मुश्किल है। यह कार्य तो श्री प्रभु महादेव के कोई शोभित देता है, यह उनके उनका कार्य है, वो समझे भैया। मैं तो मनुष्य स्वरूप हूँ, अगर क्रोधित हो गया तो संसार नष्ट कर दूँगा, बस शक्ति हाथ में आने की देर है। मैं संयमित नहीं हो सकता हूँ, क्योंकि मनुष्य रूप में मनुष्य के शरीर के साथ ही मैं बंधा हुआ हूँ। यदि मेरे एका, मेरे एकाकी जीवन जीने से संसार में शांति की स्थापना होती है, मुझे कोई ऐतराज नहीं है। पर यदि इस संसार में मेरे चुप रहने से पाप बढ़ेगा तो याद रखना सबसे ज्यादा बोलने वाला भी मैं ही हूँ। सुर और असुर के भेद में मैं नहीं पड़ता हूँ। जहाँ जिसने प्रभु श्री नारायण का नाम लिया मैं वहाँ ज़रूर आऊँगा और मेरे वाले ज़रूर आएँगे। यही एक कार्य बचता है और बचता क्या है। अपने जीवन में मैंने छत्तीस साल की उम्र से प्रभु श्री नारायण की भक्ति आरंभ करी। मुझे अच्छा लगा मनुष्य स्वरूप में, क्योंकि वही मेरा एक मार्ग है, मुझे उन्हीं में समा जाना है। यहाँ आकर के मैं अपनी कितनी भार्या ढूंढूं, मुझे जरूरत नहीं है। आपके मन में जैसा था मैंने वैसा आपको संसार दिखाया है। उस संसार के साथ आपको जीवन जीना है नहीं जीना है वो आप समझिए। सुरक्षा जहाँ तक हो सकेगी जरूर दूँगा। यक्षिणी पूजन की यही खासियत है। आपके वाणी, आपका मन, आपका सौंदर्य यक्षिणियाँ इतना निखार के रखेंगे कि आपको क्या बताएँ।
महिलाओं का स्वरूप इस संसार में जिस प्रकार भी है, वह इसी वजह से है कि आप नरक भोग रही हैं। हम भी नरक भोग रहे हैं। मैंने भी कुछ किया होगा, इसीलिए संसार में इस स्वरूप में बैठा हूँ। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पर हाँ यह ज़रूर है, जिस वजह से हूँ वो मैं फिर करूँगा। रावण, तुझे मैं नरक में भी मारूँगा। यदि तू मेरे भाई के स्वरूप में भी आया मेरे सामने, मैं तब भी तेरा वध कर दूँगा। तुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यदि भारत के अंदर बैठे हुए किसी भी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसके हाथ में हथियार है तो मैं वही व्यक्ति हूँ जिसने एनएसजी, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड पे दिव्यास्त्रों का संधान कर दिया। है दम तो बच के दिखाओ। नहीं बच पाओगे। तुम्हें मेरे आगे झुकना ही होगा, तभी तो मैं महारथी कहलाऊँगा। इतनी सी बात है। मेरे बिना तुम युद्ध में उतर जाओगे, हारोगे, बिल्कुल हारोगे। इसीलिए मैंने कहा मोदी इमरान से युद्ध हार गया, मेरे बिना युद्ध में उतरा, मेरी आज्ञा नहीं ली तूने। भारतीय सेना पूरे विश्व में जहाँ भी जाएगी युद्ध हारेगी, क्यों नहीं हारेगी? क्या आपने मेरी आज्ञा ली? आए मेरे पास? क्या आपने मुझे जो है क्या कहते हैं अस्त्र शस्त्र प्रदान किए? क्या आपने मुझे वस्त्र प्रदान किया? क्या आपने मुझे रथ प्रदान किया? तो आप कैसे भोगेंगे? लाख कोशिश कर लो, भारतीय सेना जो है, इंडियन आर्मी जो है, आप अपयश भोगेगी ही भोगेगी। वहाँ जाएँगे, वहाँ एक ही सवाल पूछा जाएगा, where is Hitesh? Do you know him? You should have to bring him. Why are you here? Do you have his photograph? Do you have his video? अब क्या करेंगे आप? फिर से वापस आकर के आप अपने घर में बैठ जाएँगे, पुलिस वाले अपने थाने में आके बैठ जाएँगे। अब इसको बताओ भाई मेरा क्या दोष है, मैंने तो कुछ नहीं किया। यदि आप मुझसे ज्यादा शक्तिशाली हैं जीडी बख्शी साहब, तो आप पद ग्रहण जरूर कीजिए, वरना पद पे ना रहिए। मैंने मोदी को बहुत पहले ही कह दिया था, युद्ध में तेरे से पहले मैं उतरूँगा। जा उतर ले, तेरी इच्छा है तो जा। अरे अरे बूढ़े, मूर्ख बूढ़े, अपनी उम्र तो देख। युद्ध एक दिन नहीं होता, आरंभ होने की देर होती है।
मैं पूरे ब्रह्मांड को संचालन करने का दम भरने वाला, क्या आज तक तूने कहा यह बात? तू कहेगा कैसे, तू है ही नहीं। कभी किसी ने कहा कि यह उसका ब्रह्मांड है और वो ही इस ब्रह्मांड का ब्रह्मा विष्णु महेश है? मैंने कहा, क्योंकि मैं हूँ और बिल्कुल हूँ। पैसों से युद्ध नहीं लड़ा जाता। क्या उन विद्याओं का संचालन कर पाएगा जो युद्ध में होंगे? तुझे पता ही क्या है युद्ध लड़ा कैसे जाता है। जा लड़ ले भाई नरवाना, मारा गया ना तुम्हारा विपिन रावत, मैंने बताया तुम्हें, पाकिस्तानी आर्मी का स्नाइपर्स ने मारा, बिल्कुल मारा। बाद में हेलीकॉप्टर के अंदर ब्लास्ट हुआ। रणवीर पर हमला पाकिस्तानी आर्मी ने कराया, बिल्कुल कराया, क्योंकि मैं वो सब जान सकता हूँ जो तुम देख नहीं सकते हो। तुम महामूर्ख हो, क्योंकि तुम्हारी नाक नीची होती है। होए, मुझे क्या मतलब है? मैं तो आराम से मैंने अपनी इंडियन आर्मी की पोस्ट बना के बैठा हूँ तेरह सौ पचास पे, पूरे विश्व की आर्मी को चुनौती देता हूँ। है दम तो मुझे मारने की सोच रख के हिल के भी दिखा देना। अब यहाँ पे हम जो है यक्षिणी पूजन में, उससे पहले मैं आपको कुछ सिखाता हूँ, और वो है सिद्ध कुंजिका। एक बार इस बात में बहस उठी कि आपको किसी ने बताया, भाई कोई ना किसी को किसी को तो बताता ही है, था तभी तो बताया, तूने रचा तो नहीं इसको, बात खत्म है। तू नहीं बताता, कभी ना कभी मैं जरूर पढ़ता। पढ़ने की समझ तो मेरी अपनी थी ना। सीधा बोलो ना, तुम लोभी हो, तुम लाल लालची हो, युद्ध चाहते हो मुझसे, करके दिखाओ। मारने की सोच, क्या बात कर दी यार। मेरे नाम से थूकने के साथ ही अगर तुम्हारे मुँह में कैंसर ना हो जाए तो नाम बदल देना मेरा। आज जो मैंने कह गया था यक्षिणी कवच किया, ले फिर से धन धनदा ड्यूटी पे लग गई। अब मैं धंधा को कहूँगा, अरे धनदा क्या बात हो गई। शुरू करते हैं। सिद्ध कुंजिका स्तोत्र जो है यक्षिणी कवच से पहले या यक्षिणी कवच के बाद पढ़ा जा सकता है। सिद्ध कुंजिका स्तोत्र जो है यह नौ देवियों और दसों विद्याओं का संचालन करता है। घर परिवार में आप पुरुष हैं, आपके घर के अंदर स्त्रियाँ देवी स्वरूप आचरण करें, यह इच्छा रख करके आप पूजन पाठ ज़रूर करें। पर हां, घर की स्त्रियों को यह मैं ज़रूर कहूँगा कि आप भूल से भी अपने आप को उन महाशक्तियों के बराबर ना समझें। बस इतनी सी बात है। सिद्ध कुंजिका में महादेव ने महाशक्ति को एक बात कही कि देवी आज मैं आपको कुछ ऐसा बताता हूँ, एक ऐसा रहस्य जिसको जान के आप हैरान हो जाएँगी। तब महादेव ने महाशक्ति को सिद्ध कुंज का स्तोत्र दिया। महाशक्ति ने महादेव को नहीं दिया भैया। कौन हो आप लोग मैडम? क्यों चल रही हो इतना? सुनिए, श्री सिद्ध कुंजिका, कुंजिका समझते कुंजी, यही है कुंजी है ये कुंजी। स्कूल में कुंजी मिलती थी ना पढ़ने के लिए, कुंजी समझते हैं? कुंज, कुंज किसे कहते हैं बताओ? कुंज होता है किसी भी बहुत सारे प्रश्नों के उत्तरों का एक संग्रह, आसानी से जिसमें आपके क्या कहते हैं सवालों के जवाब मिल जाए। यह है सिद्ध कुंजिका, यह सिद्ध है ये कुंजी। देवियों की महाशक्तियों के दर्शन के लिए यह कुंजिका सिद्ध है एकदम, किसी का बाप की बपौती नहीं है। 1947 से पहले भी यह मौजूद थी और आज भी है और आगे भी रहेगी। सुनिए, श्री सिद्ध कुंजिका स्तोत्रम शृणु देवी प्रवक्ष्यामि कुंजिका स्तोत्रमुत्तमम येन मंत्र प्रभावेन चंडी जापा शुभो भवेत। ना कवचम ना अर्गलास्त्रम कीलकम ना रहस्यकम ना सूक्तम नापि ध्यानम च न्यासो ना च वार्चनम कुंजिका पाठ मात्रेन दुर्गा पाठ फलम लभेत। इसमें साफ साफ कहा गया है कि इस कुंजिका के पाठ मात्र से ही, पढ़ने मात्र से ही दुर्गा पाठ का लाभ होता है। दुर्ग संरचना अपनी सुरक्षा के लिए इससे संभव है। अति गुह्यात्रम देवी देवनापि दुर्लभ। अति गुह्यात्रम मतलब इतना ज्यादा गुह्या, मतलब इतना गोपनीय है ये कि देवी देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। यह महादेव ने महाशक्ति को वर्णन दिया, ठीक है। यहां ये सती और पार्वती के चक्कर में मत पड़ना, हाथ जोड़ लो भैया, मत पड़ना इस चक्कर में। महाशक्ति महाशक्ति है बस, समझ में आ गई ना? खाम खा की कहानी मत पढ़ना तो सब पिटोगे। हाँ वो एक ही है, वो आपस में खेल रहे हैं, खेलने दो उन्हें। अति गुह्यात्रम देवी देवनापि दुर्लभम गोपनीयम प्रयत्नेन स्वयोनि पार स्वयोनि ने पार्वती। गोपनीय प्रयत्नेन स्वयोनि, स्वयोनि मतलब योनि मतलब ये नहीं है, योनि का मतलब जीवन होता है। अपने ही जीवन में, एक ही जीवन में यह इतना गोपनीय और इतना दुर्लभ है कि यह पार्वती को भी प्राप्त नहीं हो।
अब समझे? जी हाँ। मारनम मोहनम वश्यम स्तंभनोचाटन आदिकम। मारन, मारना, मोहना, मतलब इसके पाठ से सम्मोहन भी टूट जाता है। वश्यम स्तंभनोचाटन आदिकम पाठ मात्रे ने संसिद्धि कुंज का सोत मुत्तमम। इसके पाठ मात्र से ही मारन मोहन स्तंभन जितना भी होता है सब खत्म हो जाता है। मंत्र है इसमें ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै ओम ग्लोम ओम क्लीं जूम सा ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै ज्वल हम शम लम शम पट्ट स्वाहा। इसको पढ़ना कैसा? इस मंत्र को 108 बार जाप करना है। जब आप सिद्ध कुंजिका पढ़ना शुरू करेंगे तो पहले वाला जो इंट्रोडक्शन है उसको पढ़ने के बाद इस मंत्र की माला जाप करनी है 108 बार बैठ के। मंत्र भारी है, ठीक है। और हवन कर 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 सको तो 108 मंत्र का करने में आपको लग जाएगा कम से कम डेढ़ से दो घंटे लग सकते हैं, ठीक है। अग्नि प्रज्वलित कर करके आप कर सकते हैं, बाद में भी हवन कर सकते हैं, पर इसके लिए क्या है कि आप पहले हवन सामग्री सामने रख लें और 108 बार मंत्र पूरा होने के बाद बाएँ हाथ से जो है इकट्ठा करते रहें हवन सामग्री। एक बार मंत्र पूरा हुआ रख दें, या सीधे हाथ में माला जाप नहीं भी है, माला नहीं भी है तो हवन सामग्री ला करके 108 बार, अब याद कैसे रहेगा, ठीक है, अंदाजा मान के चल रहे हैं, ठीक है, कि भाई दो पैकेट आते हैं ना हवन सामग्री के बड़े वाले, ये ला के रख लो, तीन पैकेट बस डालते जाओ, तीन पैकेट खत्म हो गया। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै ओम ग्लोम हुम क्लीं जूम हुम क्लूम जूम जूम सा ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै ज्वल हम शम लम शम फट स्वाहा। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै ओम ग्लोम हुम क्लीं जूम सा ज्वाले ज्वाले ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चै ज्वल हम शम लम शम फट स्वाहा। नमस्ते रुद्र रूपणी। अब यहाँ पे स्तोत्र है, स्तोत्र से आपको आरती करनी है देवी का चित्र की। अब देवी का चित्र क्या रखना है आपको, या तो कात्यायनी का चित्र ले आइए, ठीक है, या आप चित्र ले आइए दुर्गा का चित्र ले आइए, ठीक है, जो बब्बर शेर से सवार है, टाइगर पे नहीं। नमस्ते रुद्र रूपणी, नमस्ते मधुमर्दिनी, नमः कैटा भारिणी, नमस्ते महिषमर्दिनी, नमस्ते, ये क्या नमस्ते हाथ जोड़ के भी आप कर सकते हैं, ठीक है। नमस्ते रुद्रूपणी, नमस्ते मधुमर्दिनी, नमः कैटा भारिणी, नमस्ते महिषमर्दिनी, नमस्ते सुभद्र च नुसुंबा सुरघातनी जागृतम ही महादेवी जबम सिद्धिम कृष्ण में। इसके जाप से देवी जागृत हो जाती हैं। जागृतम ही महादेवी जब सिद्धि कृष्ण में अहंकारी सृष्टि रूपा अहंकारी प्रतिपालिका। अहंकारी समझते हैं? अहंकारी एक प्यार भरी आवाज होती है। अहंकारी सृष्टि रूपाय, जब वो प्रेम पूर्वक आवाज देती हैं तो सृष्टि स्वरूप हो जाती हैं।
ह्रीं ह्रींकारी प्रतिपालिका, ह्रीं मतलब जब वो अपनी माया बीज का विचरण क्या कहते हैं, संचालन करेंगी तो प्रतिपालिका मतलब पालनहार के स्वरूप में करेंगी आपको, आपसे संबंधित है और कुछ नहीं है। क्लींकारी का, काम रूपिणी है बीज रूपी नमस्तुते। क्लिंकारी, क्लिंग से किलकारी जो होती है, काम रूपिणी है बीज रूपी नमस्तुते, मतलब इसी स्वरूप से संसार में वह बीज का रोपण करेंगी। अब वो क्या बीज हो सकता है ये आप समझिए, आपके अंदर ज्ञान का भी हो सकता है बीज। हमेशा बच्चा पैदा कराने और करने के चक्कर में मत पड़ा रहो, समझ में आ गया ना। वीर्य दान के हराम के पिल्लों। चामुंडा चंड घाती चा ये ये कारी वरदायिनी वित्त चा वीरा नित्यम नमस्ते मंत्र रूपिणी। नित्य आपको हम नमस्ते करते हैं, आपके हाथ जोड़ते हैं देवी हम, ठीक है, शांत रहिए। धाम धीम धूम दुर्जटे पत्नी वाम वीम भूम वाग्दीश्वरी क्राम क्रीम क्रूम कालिका देवी शाम श्री में शुभम गुरु होम होम होमकार रूपिणी जम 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 नारनी भ्राम भ्रीम भ्रूम भैरवी भद्रे भवने ते नमो नमः। अम कम चम टम तम पम यम शम भीम धूम वेम भीम हम शम जागरम जागरम त्रोट्या त्रोट्या दीप्तम कुरु कुरु स्वाहा। पाम पेम पुम पार्वती पूर्णा खाम खीम कुम के, ये खाम खीम कुम अन्नपूर्णा मंत्र है। पाम पेम पुम पार्वती पाम पूर्ण जो है ये क्या कहते हैं जल देवी होती है ना। पाम पेम पुम पार्वती पूर्णा खाम खीम कुम के जिता साम सिम सुम सप्तति देव्या मंत्र सिद्धम कृषि में इदम तो कुंजिका स्तोत्र मंत्र जागृति हेतु अव्यक्त नेव दातव्यम दातव्यम गोपितम दक्ष पार्वती यस्तु कुंजिका देवी हीनाम सब सिद्धम पठेत ना तस्य जायते सिद्धिरारण्य रोदनम यथा। ठीक है, अब ये है आपका सिद्ध कुंजिका। सिद्ध कुंजिका पढ़ना है आपको, और उसके बाद जो है आप, आप पहले जो है यक्षिणी पूजन की आज्ञा लेकर के फिर सिद्ध कुंजिका पढ़िए, ठीक है ना। तो ये स्टेप है। नित्य अपने जीवन में घर में सिद्ध कुंजिका का पाठ एक बार जरूर कीजिए, एक बार कीजिए, चार बार कीजिए, पांच बार कीजिए। दुर्गा सप्तशती पढ़ते हैं। मेरे को एक बंदा कह रहा है कि यार ये जो है सिद्ध कुंजिका तुझे दी किसने? हराम के जन है, नवरात्र तेरी माँ की चूत मराने के बाद पूरा होता था, बहन के लंड है, भोसड़ी के आज से नवरात्र मनाए जा रहे हैं मेरे घर में, तेरी माँ का चौदह मारा हराम के लंड। ये बहन के लोड़े भोसड़ी के जुइश धरती से खत्म कर दूंगा तो बहन के लंडो। साला कुत्ते का बीज, मोदी को बैन लगाओ, ये भोसड़ी का नहीं करेगा देवियों की पूजा पाठ। भाग माँ के लोड़े यहां से, भाग बहन के लंड को हरामी को।
अब इसमें आपकी नौ देवियाँ और दसों विद्याएँ सिद्ध हो जाती है। रावण जो है ये कार्य नहीं कर पाया था। रावण जो है अपने अपने अपने, अपनी लंका में जो है वो देवियाँ पकड़ने लग गया। बस इतनी सी बात है। स्वरूप में, नाम में पकड़ने लग गया। अब तुम वहाँ अपनी, तुम अपनी बीवी का नाम जो है सीता रख लो, लक्ष्मी रख लो, भाई तुम भुगतोगे, मैं थोड़ी, साफ सीधी बात है। लक्षण हो सकते हैं और कोई बात नहीं है। पूरे ब्रह्मांड में इन दिव्य मंत्रों का संचालन बहुत शुद्ध भाव से होता है और अपनी सुरक्षा के लिए जरूर करें। सबसे पहले अपनी सुरक्षा के लिए करना है, समझ में आ गई ना? आप सुरक्षित हैं तो आ, आ, आपकी सारी चीजें हो जाएगी। यहाँ बहन के लौड़े इसमें कह रहे कि ये परिहार स्तुति है तो परिहार गैंग कह रहा है अब तेरी मारी मैं मार चोद दूँगा बहन के लोड़ों, तुमसे पहले ये सब, तुम बाद में आए हो। गौ पूजन मैंने बताया आपको, सुर, सुरभि गौ पूजन, भाई पंडित उमा शंकर शुक्ला जी ने मुझे ग्रंथ दिया पढ़ने के लिए, भाई उसमें से मैंने नोट्स बनाए हैं यार, मैं नोट्स बनाए हैं उसमें से। यूँ माँ चोद रहा हूं मैं इन बहन के लंडों की तबीयत से। यहाँ लौंडिया है बहन की लोड़ी देवी बनने के लिए भटकी फिर रही है। माँ की लोड़ियाँ पहले अपने आचरण तो सही करो, देवियों के तुम यक्षिणी नहीं बन सकती। अब श्री पार्वती जी ने जो है पुत्र प्राप्ति के लिए, ठीक है, पुण्य व्रत श्री कृष्ण स्तोत्र के बारे में बताया। अब कृष्ण बोला था माँ का लोड़ा नाम है कृष्ण का मतलब वो नाइजीरियन जैसे ब्लैक नहीं है, भोसड़ी वालों।
कवच पाठ होगा, मंत्र नहीं है उसमें, यक्षिणी कवच में। पहले कवच करो, मंत्र बाद में बताएँगे। मंत्र मंत्र बना कर बना करके दे दूँगा। नहीं, कवच पाठ करते रहो। कवच पाठ में ही सब कुछ है। पहले कवच सिद्ध करो, ठीक है? रोज एक बार, दो बार, समझ में आ गई ना? पाँच बार बस, दो बार करो रोज। सुबह नहा धो के स्नान करके स्वच्छ स्वरूप में, ठीक है? जा, शरीर को स्वच्छ रखना अच्छी बात है यार। बस साफ़ सीधी सी बात है। इस इसमें इसमें कोई क्या कहता है, मैंने अनर्थ कह दिया।
अब बोलो सब, क्या? shri Narayan Shri Narayan Shri Narayan.